नमस्कार आप मुझे देख रहे हैं MNS News लाइब पर खबरों की शुरुआत करें इससे पहले एक नजर आज की हेडलाइन्स पर फिर बड़ा संक्रमन 995 नए पॉजिटिव दस की मौद बहन के विवास्ता प्रेमी बर कातिलाना हमला उपचार के दोरान महिला की मौद आईये देखते हैं खबर अविस्तार में फिर बड़ा संक्रमन 995 नए पॉजिटिव दस की मौद नागपूर जिल्ले में मंगलवार को फिर से नए संक्रमित बढ़ गए जिल्ले में 995 पॉजिटिव मिले और 10 की मोत हो गई इतना ही नहीं सक्रिय मरीज भी बढ़ कर 8844 हो गए बढ़ रहे संक्रमितों ने प्रशाशन को चिंता में डाल दिया है जिल्य में सक्रिय मरीजों की कुल संक्या 15,1660 और मृतक की संक्या 4,351 है 599 संक्रमित आज ठीक हुए है तो वही दूसरे और बेहन के विवाहिता प्रेमी पर कातिलाना हमला एक युवक ने मित्रों की मदद से बेहन के प्रेमी पर जानलेवा हमला किया है यह वारदात अजनि ठाना परिशर में हुई है चंदरनगर दिवासी अमन शेड़के के नितेश नामक युवक की बेहन से प्रेम संबंध है अमन विवाहित है इस वजह से नितेश बेहन के प्रेम संबंध से आहत था उसने बेहन और अमन को नसीहत भी दी थी उसने सोमवर की रात अमन को अपने घर बुलाया अमन पत्नी के साथ नितेश के घर पोचा वहाँ नितेश ने सूनयन, खर्च और अन्यद दो सातियों की मदद से चाकू तता रोड से हमला करके अमन को गंबिर जक्मी कर दिया अजने पुलिस ने हत्या के प्रयास का मामला दर्ज कर सूनयन को गिरफतार किया है तो वही तीसरी और उपचार के दोरान महिला की मौत परिवार नियोजन ओपरेशन के लिए भरती की गई महिला की उपचार के दोरान मौत हो गई जबलपूर निवासी 38 वर्षिय मुस्कान राजा गुलवानी को 24 फरवरी की सुबह ओपरेशन कराने के लिए पाचपाउली के मुकरजी होस्पिटल में भरती किया गया था तबियत खराब होने से उने विम्स होस्पिटल में भरती किया गया वहां उनकी उपचार के दोरान मौत हो गई पाचपाउली पुलिस ने आकस्मिक मौत का मामला दर्ज किया है अब आप हमारे चैनल को एप पर भी देख सकते हैं प्ले स्टोर में जाकर M&A सिंदी लिके और एप डाउनलोड करें साथी साथ आप हमारे फेस्बूक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरे देख सकते हैं अब फिलाल वक्ता चला है एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देखते हैं देश और दुनिया की तमाम कुछ खास खबर धन्यवाद